नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Ajinkya, आप सभी का स्वागत करता हूं Truck Talks के इस नए एपिसोड में। जिस गाड़ी का सभी लोगों को इंतजार था, जिस गाड़ी की सभी राह देख रहे थे, वो गाड़ी फाइनली लॉन्च हो चुकी है दोस्तों, जिसका नाम है Force Motors की URBANIA। दो साल पहले हमने Force Motors की T1n का जो है शोकेस वीडियो आपके लिए बनाया था, लेकिन दोस्तों 2020 में जब ये गाड़ी शोकेस हुई थी उसके बाद कोविड सिचुएशन की वजह से कुछ डिले आ गया था, लेकिन फाइनली Force Motors ने अपने URBANIA को रिवील कर दिया है और जल्द ही आपको ये Force Motors के शोरूम्स पर देखने के लिए मिल जाएगी दोस्तों। तो आइए इस वीडियो में मैं आपको इस गाड़ी के बारे में थोड़ी बहुत जानकारी शेयर करने वाला हूं, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखना दोस्तों। दोस्तों Force Motors की URBANIA एक काफी stylish, सेफ और कंफर्टेबल पैनल वैन है। पहली बार जब मैंने इस गाड़ी को देखा रिसेंटली तो मैं काफी खुश हो गया। भारत की पहली modular monocoque panel van platform पर बनाई गई ये गाड़ी काफी सेफ, stylish और कंफर्टेबल होने वाली है। इस गाड़ी का डिजाइनिंग कंप्लीटली एरोडायनामिक किया गया है। आप देख सकते हैं कि Force Motors के इंजीनियर्स ने इसके डिजाइन पर जो है काफी बढ़िया तरीके से काम किया है, जो इसे खूबसूरत लुक्स प्रदान करते हैं। साथ ही में इसमें कई सारे सेगमेंट फर्स्ट फीचर्स जैसे कि crash and roll over compliance, उसी के साथ साथ ड्राइवर और को ड्राइवर के लिए dual airbags, ventilated disc brakes सभी व्हील्स पर यानी कि चारों पहियों पर आपको डिस्क ब्रेक्स देखने के लिए मिल जाएंगे। साथ ही में ESP यानी कि इलेक्ट्रॉनिक स्टेबिलिटी प्रोग्राम, ABS यानी कि एंटीलॉक ब्रेकिंग सिस्टम और EBD यानी कि इलेक्ट्रॉनिक ब्रेक फोर्स डिस्ट्रीब्यूशन जैसे कई सारे दर्जेदार सेफ्टी फीचर्स आपको इस गाड़ी में देखने के लिए मिल जाएंगे। साथ ही में hill hold assist, dashboard mounted gear lever, central locking, power windows, 17.6 centimetres की टच स्क्रीन और 6 या 8 स्पीकर्स का अकाउस्टिक स्पीकर सिस्टम भी इस गाड़ी में दिया गया है। आप देख सकते हैं कि इसका जो ड्राइवर कॉकपिट एरिया है यानी कि डैशबोर्ड है वो काफी बेहतरीन तरीके से डिजाइन किया गया है। काफी एर्गोनॉमिक कंट्रोल्स इसमें इस्तेमाल किए गए हैं ताकि ड्राइवर ड्राइविंग सीट पर बैठे ही सभी कंट्रोल्स को इजीली एक्सेस कर सके। साथ ही में पैसेंजर कंफर्ट का अधिक ध्यान रखते हुए इस गाड़ी में आगे वाले एक्सल पर independent front suspension with transverse springs लगाए गए हैं जो कस्टमर्स को सुपीरियर कंफर्ट प्रदान करेंगी। उसी के साथ साथ गाड़ी में DRLs यानी कि डे टाइम रनिंग लाइट्स भी दिए गए हैं जो इसके लुक्स के साथ साथ आगे से आने वाले वाहन को सतर्क भी करता है, यानी कि ये काफी बढ़िया सेफ्टी फीचर भी है दोस्तों। उसी के साथ साथ बढ़िया रोशनी के लिए इसमें projector headlamps, signature tail lamps with light guide technology, साथ ही में tilt and telescopic adjustable power steering, पूरी गाड़ी में एयर कंडीशनिंग, उसी के साथ साथ अंदर का जो कैबिन स्पेस है वो काफी बढ़िया बनाया गया है। उसी के साथ साथ इंटरनल हाइट है वो भी काफी बढ़िया रखी गई है दोस्तों। साथ ही में इसमें पैसेंजर्स के लिए रिक्लाइनिंग सीट्स दिए गए हैं ताकि पैसेंजर्स अपनी जरूरत के हिसाब से सीट जो है वो एडजस्ट कर सके।
उसी के साथ साथ इस गाड़ी में सील्ड पैनोरामिक विंडोज मिल जाती है, जिसकी बदौलत अंदर से बाहर का जो व्यू है वो काफ़ी बेहतरीन मिलता है और जर्नी का काफ़ी उत्तम आनंद आपको ये प्रदान करती है। उसी के साथ साथ individual reading lamps, USB ports आपका फोन चार्ज करने के लिए, साथ ही में कम से कम एनवीएच यानी कि नॉइस, वाइब्रेशन और हार्शनेस लेवल्स आपको इस गाड़ी में मिलने वाली है। साथ ही में ड्राइवर की सहूलियत के लिए इस गाड़ी में रिवर्स पार्किंग कैमरा के साथ साथ ultrasonic sensors based reverse parking sensors भी दिए गए हैं। बात करें वेरिएंट्स की तो Force Motors की URBANIA van तीन मुख्य वेरिएंट्स में कस्टमर्स के लिए अवेलेबल है। पहला वेरिएंट है शॉर्ट व्हील बेस वेरिएंट, जिसका व्हील बेस है 3350 यानी कि 3350 मिलीमीटर्स का। इस गाड़ी की सीटिंग कैपेसिटी है 10 प्लस डी यानी कि 10 पैसेंजर्स और एक ड्राइवर की सीटिंग व्यवस्था इस गाड़ी में मिल जाएगी। दूसरा वेरिएंट है मीडियम व्हील बेस, जिसका व्हील बेस है 3615 मिलीमीटर्स का और ये गाड़ी 13 प्लस डी यानी कि 13 सीटर प्लस ड्राइवर के सीटिंग कैपेसिटी के साथ आ जाती है। तीसरा और आखिरी वेरिएंट है force urbania का लॉन्ग व्हील बेस वेरिएंट, जो इसका सबसे बड़ा वेरिएंट है दोस्तों, जिसका व्हील बेस है 4400 मिलीमीटर्स का और इसकी सीटिंग कैपेसिटी है 17 प्लस डी यानी कि 17 सीटर जो है ये गाड़ी होने वाली है दोस्तों। तो कस्टमर्स को काफी बढ़िया ऑप्शन मिल जाता है अपने एप्लीकेशन और जरूरत के हिसाब से गाड़ी चुनने का। तीन मुख्य वेरिएंट्स अवेलेबल है, पहला है शॉर्ट व्हील बेस वेरिएंट, दूसरा है मीडियम व्हील बेस वेरिएंट और तीसरा है लॉन्ग व्हील बेस वेरिएंट। आपके एप्लीकेशन को जो वेरिएंट सूट करे आप वो खरीद सकते हैं दोस्तों। आइए बात करते हैं सबसे मुख्य बात यानी कि इस गाड़ी को पावर करने वाले इंजन के बारे में। इस गाड़ी में Mercedes Benz derive Force Motors का F M two point six C R T C I C यानी कि turbocharge intercooled common rail diesel B S six compliant engine लगाया गया है, जो इस गाड़ी को 115 एचपी की ताकत और 350 न्यूटन मीटर्स का टॉर्क प्रदान करता है दोस्तों। दोस्तों गाड़ी को हाल ही में रिवील किया गया है तो इसके प्राइस और माइलेज रिलेटेड डिटेल्स मेरे पास फिलहाल अवेलेबल नहीं है, लेकिन जैसे ही ये डिटेल्स अवेलेबल हो जाएंगे हम वीडियो के डिस्क्रिप्शन एरिया में या फिर पिंड कमेंट में वो इन्फॉर्मेशन आपके लिए अवेलेबल करा देंगे दोस्तों। तो दोस्तों Force Motors ने URBANIA के साथ पैसेंजर ट्रांसपोर्टेशन सेगमेंट में एक काफी उम्दा और काफी लग्जरियस प्रोडक्ट लाया है। Force Motors के traveller का सक्सेस तो आप जानते ही है। पैसेंजर सेगमेंट में Force Motors की traveller पूरे देश में किस प्रकार से काम करती है ये बात आप सभी को पता होगी। Force Motors की नई URBANIA के साथ Force Motors ने अपने ग्राहकों के सामने एक stylish, सेफ और एक काफी कंफर्टेबल और एक अप मार्केट प्रोडक्ट लाया है, जो हमारे देश के विभिन्न प्रकार के पैसेंजर ट्रांसपोर्ट एप्लीकेशंस में अपना काम करेगी। मैं truck talks से Ajinkya Arvind Ahir Force Motors को अपनी नई URBANIA के लॉन्च के लिए ढेर सारी मुबारकबाद और शुभकामनाएं देना चाहूंगा। मेरा ओपिनियन मांगे तो दोस्तों काफी सही प्रोडक्ट Force Motors ने यहाँ पर अपने कस्टमर्स के लिए लाया है। मुझे इस गाड़ी के जितने भी सेफ्टी फीचर्स है वो काफी बढ़िया लगे हैं। एक पैसेंजर व्हीकल में इतने सारे सेफ्टी फीचर्स होना काफी जरूरी बात है और force urbania में ये सारे सेफ्टी फीचर्स है जो आपने वीडियो में देखे होंगे, जो एक काफी बढ़िया बात मुझे लगी है। आने वाले समय में इस गाड़ी का कंप्लीट रिव्यू मैं आपके लिए लेके आऊंगा। तब तक के लिए देखते रहिए AAA Diecast and Vlogs, Truck Talks, spreading all the love about trucks. जय हिंद।